नमस्कार दोस्तों माँ आपका अपनाविकास कुमार आपके अपने यूटूब चैनल विक के टेक फरेंड वे स्वागत करता हूँ तो दोस्त एग बार फिर आजे रूमा कुछ टेक अपडेट के साथ तो दोस्तों आप वीडियो में लाक्ष तक बने रही है चलिए चलते है वीडियो की तरफ पहला अपडेट निकल क्याता है पोको को लेकर ठोको कंपनी बड़ा दमाकख करने वाली है खबर है की कंपनी जल्द इबारत में अपने लेट अपनी लाप्टोप लॉंज करने की तयारी कर रही है ठोको बारत में जन लेप्टोप की एंट्रि कराने वाला है उनके वोट के चाल्ज के साथ हाएगा Samsung का याई upcoming smartphone 5G network को support करेगा phone में display note selfie camera के साथ 6.5 inch का display मिल सकता है phone में photographic के लिए quad rear camera setup मिल सकता है जबकि एक camera side में LED flash के नेचे दिया गया है इस phone में 3 rear camera के साथ 48 megapixel का selfie camera मिल सकता है तीसरा update निकल के आता है moto को लेकर Moto E7 smartphone जल्द इबारत में launch हो सकता है company इस phone को Lenovo K12 के नाम से launch किया जा सकता है phone में 6.5 inch का HD plus water drop note display दिया गया है इस phone में media tech Helio G25 processor दिया गया है photography के लिए rear camera में 13 plus 2 megapixel का दिया गया है selfie के लिए इस phone में HDR support के साथ 5 megapixel का front camera दिया गया है phone में 4000 मेंच के battery दी गई है जो 10 watt के fast charging को support करता है अगला update निकल क्याता है वीवो को लेकर वीवो V20 smartphone जल्द इबारत में launch हो सकता है phone में 6.4 inch का HD plus AMOLED display दिया गया है इस phone में snapdragon 720 दि प्रोसेसर लगा है photographic के लिए triple rear camera लगा है 64 plus 8 plus 2 megapixel का setup दिया गया है जबकि selfie के लिए 24 megapixel का camera दिया गया है display fingerprint sensor वाले इस phone में 4000 mAh के battery लगी है जो 33 watt के fast charging को support करती है अगला update निकल क्याता है PUBG Mobile India को लेकर इस communist की तरफ से कोई approval नहीं आया है तो अभी इस की launch की कोई संभावना नहीं है तो दोस्तो यह थी आज के हमारी वीडियो वीडियो कैसी लगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब परें थैंक्यू झाल